Hi guys, welcome to question bank craft. आज हम अपने प्यारे से लड्डू गोपाल जी के लिए एक बहुत ही सुंदर सा Holi special Tub बनाएंगे। इस Tub में आप kanhaji के लिए यहाँ पे रंग, पानी ये सब रख सकते हैं। ये बहुत ही स्पेशल सा वीडियो है जो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ। बहुत सारे लोगों ने रिक्वेस्ट की थी इसके लिए, सो ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है और ये हमारी Holi special craft की सीरीज का थर्ड वीडियो है। पहले हमने बकेट पिचकारी और एक बहुत ही सुंदर सी पोशाक भी kanhaji के लिए बनाना देखा था। दोनों वीडियोस के लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगी। और हाँ गाइस, हमारे जो बाकी चैनल्स हैं Topz trending and easy day to day life, उनके लिंक्स भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेंगे, आप उन्हें भी जरूर चेकआउट करें। Holi special Tub बनाने के लिए यहाँ पे मैंने किस तरीके का कंटेनर लिया है प्लास्टिक का, जिसपे मैं ब्लू अक्रेलिक पेंट से पेंट कर रही हूँ। यहाँ पे प्लास्टिक वगैरह पे पेंट करने के लिए आपको भी अक्रेलिक कलर्स का ही यूज करना है। मैंने इसमें डार्क ब्लू कलर चूज किया है क्योंकि kanhaji के लिए जो हमने बकेट बनाई थी Holi special, वो भी इसी कलर में थी। यहाँ पे देखिए इस साइड पे तो हमने अच्छे से पेंट कर लिया, अब इसके टॉप वाली साइड पे पेंट कर लेते हैं। तो जैसे मैंने ये चीज़ आपको बता दी कि kanhaji के लिए Holi special बकेट भी हमने डार्क ब्लू कलर में ही बनाई थी, तो वही मैंने यहाँ पे भी किया है ताकि Tub बकेट पूरा जो ये सेट हमारा बनेगा वो एक मिक्स मैच कलर कॉम्बिनेशन में आए। ये देखिए, ये देखिए गाइज, ये हमने पूरा अच्छे से पेंट कर लिया और ये ड्राई भी हो गया है। इसको ड्राई होने के लिए यहाँ पे मैंने टेन टू फिफ्टीन मिनट्स के लिए छोड़ दिया था। और अब हम इस पे डेकोरेशन करना स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे मैं यूज़ करूँगी सबसे पहले गोल्डन कलर की लेस का। तो ये एक बहुत ही सुंदर सी मेरे पास लेस है इस टाइप की, जो हम सबसे पहले इस Tub के टॉप पोर्शन पे लगाएंगे ग्लूगन की मदद से। ये देखिए कुछ इस तरीके से मैं इसको यहाँ पे लगा रही हूँ। डेकोरेशन के लिए आप चीज़ें सारी अपने अकॉर्डिंग चूज कर सकते हैं। आप लेसेस यूज कर सकते हैं, stone chain, ball chains use कर सकते हैं, half cut pearls, mirrors, even मैं भी इसमें मिरर वर्क करने वाली हूँ। तो ये देखिए ऊपर की तरफ ये लेस लग गई। अब मैंने गोल्डन कलर की एक लेस से इस तरीके के छोटे-छोटे से पीसेस को कट किया है। ये देखिए एक लेस एक मिरर, इस कॉम्बिनेशन में मैं इन सभी को पेस्ट कर दूंगी। ये देखिए मैंने मिरर लगा दिया। और यहाँ पे देखिए गाइज, ये हमने इतना वर्क इस पे कंप्लीट कर लिया है। एक लेस एक मिरर, एक लेस एक मिरर, इस हिसाब से हमने इसको डेकोरेट किया है। अब इसे फाइनल टच देंगे यहाँ पे हम, जिसके लिए मैं गोल्डन कलर की वही लेस ले रही हूँ जो हमने टॉप पे अप्लाई की थी। इसे यहाँ पे नीचे के साइड पे भी ग्लूगन की मदद से मैं कुछ इस तरीके से लगा दूंगी।
यहाँ देखिए गाइस, मैंने इसको लगा दिया है और इसी के साथ लड्डू गोपाल जी के लिए Holi special कलर और वाटर रखने का Tub बनके तैयार है। और ये है वो बाल्टी जो मैं आपको बता रही थी कि मैंने ब्लू कलर में बनाई है और एकदम सेम है ये, इसके साथ मैच करती हुई है। और इसका हैंडल सच में बहुत ही ज़्यादा सुंदर है, पूरा बीड्स का बना हुआ हैंडल है, बीडेड हैंडल। और ये है सुंदर सी पिचकारी जो हमने ग्रीन कलर में बनाई थी। बकेट ब्लू प्लस पिचकारी ग्रीन कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा है, ब्लू और ग्रीन का भी। सो फ्रेंड्स, अब मैं आपको यहाँ पे दिखा रही हूँ कि ये किस तरीके से वर्क करेगा। ये देखिए, यहाँ पे हमने Tub और बकेट दोनों में वाटर फिल कर दिया है। और कुछ इस तरीके से आप ये सुंदर सी चीज़ें डीआईवाई करके अपने kanhaji के साथ होली खेल सकते हैं। और मैं बकेट पिचकारी के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, आप वो वीडियो भी चेक करें। ये सुंदर सा सेट अपने kanhaji के लिए बनाएं और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर ज़रूर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, Hare Krishna, Radhe Radhe.